असलाम अलेकुम हम आज बनाने जा रहे हैं टामाटर और लसुन की चटनी जे लिया हमने एक टामाटर टामाटर को छोटा-चोटा काट लेंगे और जे लिये हमने 10 बारा लसुन की कलिये पास जोटा-चोटा-पने गरम पाणी में चोटा-चोटा-चोटा टामाटर काट लिया है इस लिया फздरी मिटमाटर हम इन नी करने के बादर दिखाते हैं अब हम इसमे थोड़ा सा जी सपाने है अब इसको हम ग्रह बसाएब देख़ें अभी हो गया जे ग्राइंड टमाटर लाल मिच्ची सूखी वाली और लसून का पेस्ट बन की हो गये थ्यार पैन लेते हैं थोड़ा ही बनारी उसलिए छोटा ले रही हूं टेल तेल को घरम करेंट जाता है जब तक अच्छे से गरम नहीं हो जाता तब तक इसमें कुछ नहीं डालेंगे अब जीरा जब तक जीरा इच्छे तरप नहीं चालाए हुआ है वित्व हमने इसको थोड़ा नीचे उतार लिया है अब हम इसमें डालेते हैं लाल मिरिच बोर्डर थोड़ा सा नमक थोड़ी सी एक बेंच हल्दी तोड़ा जादा ही डालेंगे दनिया बोर्डर को मिक्स कर लेते हैं तब तक हमिस्को रहने देंगे जाए से जब तक जब तक जए चेल नि सोड़ा ज़ेका अच्छी---- चला पर हमें जब तक थी पेस्ट न मंझा उनों कथ तक केंगे लाएंगें जह सकते थी है धुर्ट थोड़ा थोड़ा तेल खोड़ रह sélustize से शे प साट है डेखें अच्छे से बंके तियार होगी आग conosks pray Unix the ऑप पूरा तेल छोड़ दिया बंके होगी त्यार जबसे ज़्याधा ज़्या lyric बच्चों को ज़्यादा अच्छी लगती है और गर्म गरम रोटी के साथ इसको खाएं चाबल के साथ खाएं रोटी के साथ खाएं दाल चाबल रोटी टमाटर लसून और सुख्य वाली रड मिर्ची की चटनी बन के होगी त्यार आप भी बनाईए और खाईएं